हेलो फ्रेंड्स, Kamini ki kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए, आज हमने कितनी बढ़िया मिठाई बना के तैयार की है। तो मैं लाई हूँ आपके लिए घर के दो सामान से बिल्कुल आसान सी मिठाई, जिसको आप घर में आसानी से बना सकते हैं त्योहारों के समय या किसी पूजा में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी दूध ले लिया है। एक कटोरी दूध मैंने और ले लिया। मैंने मलाई वाला दूध लिया है, ये पहले से ही बॉयल दूध था, क्योंकि मलाई हमें डालनी होती है मिठाई में, तो मैंने मलाई के साथ वाला ही दूध इसमें डाल दिया है। आप अपने अनुसार जैसा आप मिठाई बनाना चाहते हैं वैसे आप दूध की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने केवल दो कटोरी दूध का यूज़ किया है, नाप से ये डेढ़ से दो सौ ग्राम दूध होगा। तो यहाँ पे एक बॉयल आ गया है। अब हम इसको चलाते हुए अच्छे से इसमें एक उबाला दिलवा देंगे ताकि दूध में अच्छा बॉयल आ जाए। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कटोरी मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से बिल्कुल मावा वाला टेक्सचर आता है। तो हम दूध को हल्का हल्का इसमें डालेंगे और इसको चलाते ही रहेंगे, बिल्कुल भी हमें इसको छोड़ना नहीं है। जो बचा हुआ मिल्क पाउडर था वो भी मैंने कटोरी से कढ़ाई में डाल लिया है। तो इसको हम चलाते रहेंगे कंटिन्यूसली। फ्लेम को हमें मीडियम टू लो ही रखना है, हाई फ्लेम पे हमें इसको नहीं पकाना है, नहीं तो इसका टेस्ट बिगड़ जाएगा, खाने में ये बिल्कुल टेस्टी नहीं लगेगी। तो हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसको कंटिन्यूसली चलाते ही रहना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको चला लिया है, इसकी क्वांटिटी हाफ हो गई है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कटोरी चीनी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मीठा ऐड कर सकते हैं, थोड़ा कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। तो अब हम चीनी को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी हमें तभी डालनी है जब दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाए। तो अब चीनी को भी हम इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि चीनी डालते ही चीनी पानी रिलीज़ करती है। तो यहाँ पे हमने चलाते हुए चीनी और दूध को अच्छे से पका लिया है और हम इसको देख सकते हैं आप, इसमें कितने बढ़िया बबल्स आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर सकते हैं, फिर थोड़ा सा लो कर सकते हैं। तो आप हाई और लो दोनों फ्लेम में करके इसको देख सकते हैं। तो आप देखिए कितना बढ़िया हमारा दूध गाढ़ा हो गया है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए और चला लेंगे ताकि ये बिल्कुल मावा वाली कंसिस्टेंसी में आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको चलाते हुए पंद्रह से बीस मिनट ही हुए हैं और तो आप देख सकते हैं इसमें मावा वाली कंसिस्टेंसी आ गई है। तो बस अब हम इसको एक दो मिनट तक और ही चलाएंगे ताकि अच्छे से जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ जाए और ये बढ़िया से मतलब थिक हो जाए।
तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसको चलाते हुए अच्छे से थिक कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को कर दिया है बंद। अब मैं इसको चलाते ही रहूँगी ताकि कढ़ाई में ये लगे ना। अगर आप चलाना इसको बंद कर देंगे गैस बंद करने के बाद तो ये बहुत ज़्यादा जम जाएगा और जल भी सकता है। तो इसीलिए हम चलाते हुए ही इसको मैंने ठंडा कर लिया है। तो अब ये पूरी तरीके से ठंडा हो गया है मतलब थोड़ा भी गुनगुना है, लेकिन छूने लायक हो गया है। तो आप देख सकते हैं कितना ये पहले से थिक भी हो गया है, बिल्कुल मावा जैसा लग रहा होगा। तो हम मिल्क पाउडर से घर में इंस्टेंट मावा इस तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे ले लूँगी एक कटोरी नारियल का बुरादा, इसको डेसिकेटेड कोकोनट भी बोलते हैं। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसको हाथों से मिक्स कर लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही हम इसमें कोकोनट डालेंगे तो ये अपने आप कढ़ाई छोड़ देगा। तो आप देख सकते हैं कि ये मैंने जैसे आटे का डो होता है उस फॉर्म में इसको बना लिया है। तो यहाँ पे मैंने दो लोई इसकी काट ली है। तो जो हमारी छोटी वाली लोई है तो उसको मैं अलग कर लूँगी और थोड़ा सा बड़ा पार्ट मैं अलग रहने दूँगी। तो यहाँ पे जो मैंने ये एक लोई ले ली है तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा फ़ूड कलर। तो ये देखिए छोटी सी डिब्बी आती है मार्केट में, बहुत सस्ती मिल जाती है, पाँच से दस रुपए के अंदर ये आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैंने बहुत थोड़ा सा येलो फ़ूड कलर का यूज़ किया है तो इसको हमने अच्छे से कर लिया है मिक्स। थोड़ा सा हाथों में घी लगा के हम इसको चिकना कर लेंगे ताकि हमें इसको उठाने में आसानी रहे। तो बस हमने इसको अच्छे से लंबा शेप दे दिया है। तो बस इसी तरीके से हम इसको लंबा कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पॉलीथीन का यूज़ किया है। ये थोड़ी सी सॉफ्ट पॉलीथीन हो, अगर आपके पास हार्ड हो तो आप उसको ही लें। सॉफ्ट पॉलीथीन थोड़ा सा सिकुड़ने लगती है, लेकिन फिर भी मैंने काम चलाने के लिए इसको ले लिया है। तो जो हमने बड़ा डो बना के रखा था ना वाइट वाला, तो बस उसको हम इसमें घी डाल के अच्छे से फैला लेंगे। कोई भी दिक्कत नहीं है, ये टेढ़ा हो या जैसा भी हो, बस आप इसको फैला लें। हमें शेप वेप से कोई लेना देना नहीं है। तो बस हमने हाथों की सहायता से इसको दबाते हुए अच्छे से फैला लिया है। तो बस हमने जो येलो वाला डो बना के रखा था जिसमें फूड कलर मिक्स किया था उसको इसके ऊपर रख देंगे। इतना हमें बड़ा इसको हाथों से दबा दबा के कर लेना है कि ये अंदर रैप हो जाए। बस हमने पन्नी के ऊपर इसको इस तरीके से घुमाते हुए रोल कर लेना है। ये खुद ही अच्छे से रैप होता जाएगा और रोल शेप में हम इसको बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मैंने इसको रोल शेप दे दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो बस अभी हमारा रोल बन के तैयार हो गया है। तो एक बार मैं इसको हाथों से अच्छे से रोल कर लूँगी ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट और चिकना हो जाए। तो आपको सॉफ्ट तो ये देखने में ही लग रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा हम इसको चिकना कर लेंगे। तो बस मैंने इसको थोड़ा सा चलाते हुए अच्छा बना लिया है। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, जैसा भी आप चाहें, लंबा या मोटा। तो मैंने थोड़ा सा इसको थिक रखा है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने इसको सेट करने के लिए आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। तो मैं यहाँ पे अब इसको आपको खोल के दिखाती हूँ कितना बढ़िया ये सेट हो गया है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया, कितना अच्छा ये दिखने में लग रहा है। तो देखिए, लग रहा है ना कितना बढ़िया। तो बस इसके ऊपर मैं लगा दूँगी चांदी का वर्क। अगर आपको ये मिल जाए तो आप लगाएँ, वरना इसको ऐसे ही कट कर सकते हैं, लेकिन इसको लगाने से थोड़ा सा हमें अच्छा लुक दिखाई देता है। तो अब हम इसको कर लेंगे। तो आप मेरे काटने से ही पता लगा सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी बर्फ़ी सेट हो गई है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कितनी बढ़िया मार्केट स्टाइल बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। तो अब हम इसको कर लेंगे पिस्ता से गार्निश। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बस डेकोरेशन के लिए मैं कर रही हूँ। अगर आप करना चाहें तो आप इसको कर सकते हैं। तो देखिए हमारी टू कलर बर्फ़ी कितनी बढ़िया बन के तैयार हुई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तो देखिए लग रही है ना कितनी टेम्पटिंग। तो जब भी आप इसको बना के खाएंगे तो आप खुद विश्वास नहीं कर पाएंगे कि इतनी बढ़िया और इतनी लाजवाब मिठाई हमने घर में बना के तैयार की है। अगर मेहमानों को इसको सर्व करेंगे तो मेहमान बिल्कुल भी पता नहीं लगा पाएंगे कि इतनी बढ़िया, इतनी सुंदर दिखने वाली मिठाई हमने घर में बना के तैयार की है। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, जितनी अच्छी ये आपको देखने में लग रही है उससे कहीं ज़्यादा ये अच्छी खाने में लगती है। तो देखिए, तो मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल मुंह में रखते खुल जाने वाली ये बर्फ़ी हमारी बन के तैयार हुई है। तो जब भी आप इसको बनाएं तो अपने अनुभव मेरे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।